हेलो दोस्तों, आइडियल कंपनी का सात इंची वुड कटिंग मशीन। तो ये मशीन जिसका मशीन है खुद बोल रहा था, मशीन बहुत ज़्यादा प्रेशर से यूज़ किए थे तो यूज़ करने से पीछे से आग निकले थे। तो हमें खोल के चेक करना है इसमें आर्मेचर फील्ड कौन सा सामान ख़राब हुआ है। तो पहले मशीन को हम खोल लेते हैं, थोड़ा फास्ट में आपको दिखा रहे हैं। ये आइडियल कंपनी का मशीन का जो फाइबर है ना, बॉडी का जो फाइबर है बहुत ही अच्छे है। तो मशीन थोड़ा बड़ा आपको साइज में देखने को लगेगा। तो हम मशीन को ओपन कर लेते हैं। तो बैरिंग अंदर रह गया है तो इसका शैफ्ट ख़राब हो गया है, तो ये बढ़िया से बाहर नहीं हो रहा है। तो हमें इसको ओपन करना है। तो पेचकस से मदद से हम इसको ओपन करने की कोशिश करते हैं। दोनों कुछ सामान से ऐसे करने से उठ जाएगा। तो हम मेरे पास देख रहे हैं बहुत ही ज़्यादा सख्त है, ऐसे करेंगे तो पंखा टूट जाएगा। तो हम थोड़ा उसके बाद थोड़ा मैं मेरे पास जो और पेचकस है मैं उसी मदद से कोशिश करता हूँ बड़ी से खोल जाए। थोड़ा बाहर हो रहा है, शायद बाहर हो जाएगा। इसे जो फाइबर ब्लेड है ना, बड़े से आपको पेश कर करने से जो पंखा है ना वो बाहर हो गया है, तो वही बाहर हो रहा था। तो इसको ओपन करना है, कैसे हम उसको ओपन करेंगे तो हम आपको पास में लेके देखा रहे हैं। इसमें जो फील्ड है ना, फील्ड बहुत ज़्यादा हीट होने से तो जल गया है। तो ऐसे कैसे हुआ है, शायद इसमें जो आर्मेचर का शैफ्ट है ना वो ख़राब हो गया था, तो उसको थोड़ा ख़राब हुआ था आर्मेचर का शैफ्ट नहीं तो बैरिंग ख़राब हुआ था, उसको मेंटेनेंस नहीं किया है, इसी वजह से ऐसे हुआ है। तो इसमें लापरवाही से मशीन को यूज़ किया है, उसी वजह से ऐसे हुआ है। तो हमें फील्ड कॉयल बाहर करना है, आर्मेचर के साथ फील्ड दोनों को बाहर करना है। तो हम आपको आज कुछ अलग दिखाएंगे। तो पीछे से हम कार्बन होल्डर के जो स्प्रिंग है ना, इसी कुछ सामान से हम इसको खोल लेते हैं। ऐसे करके इसको आपको प्रेस करना है, धीरे से आपको देखना है, तो दोनों साइड से आपको प्रेस करके इसको खोल लेना है, बड़े से आपको खोल लेना है। दोनों कार्बन होल्डर से इसको बाहर कर लेना है। मेरे को भी देखना पड़ रहा है, तो हम बढ़िया से बाहर नहीं कर पाएंगे। आपको थोड़ा देखने की कोशिश करते हैं कैसे आपको बाहर करना है। तो दोनों साइड से आपको बाहर कर लेना है। तो आपको दोनों साइड से ऐसे बाहर कर लेंगे ना, तो उसके बाद आपको स्विच का जो कवर है उसको खोल के आपको केबल को बाहर कर लेना है। तो हम केबल को थोड़ा फास्ट में आपको बाहर करके दिखा रहे हैं। तो उसको बाहर करने के बाद हम लकड़ी से ठोक के फाइबर का बॉडी को धीरे से ठोकने के बाद फील्ड के साथ आर्मेचर बाहर हो जाएगा। तो ऐसे आपको बाहर हो जाएगा, आपको तकलीफ भी नहीं होगा, मशीन में कुछ भी दिक्कत ख़राब नहीं होगा।
अब बहुत ज़्यादा बैरिंग पीछे से बैठ जाएगा तो, तो बढ़िया से ओपन नहीं होगा। ऐसे फील्ड कॉइल इसमें लॉक हो गया है। तो हमें फील्ड कॉइल को एक साथ बाहर करना है तभी मशीन का आर्मेचर बाहर होगा नहीं बाहर नहीं से नहीं तो नहीं होगा। तो तो हम आज ये पहली बार किए हैं कभी किए नहीं है तो मेरे को भी पता नहीं बढ़िया से इसमें बाहर होगा नहीं होगा। तो करने के बाद ही पता चलेगा उसमें कितना कामयाब हम होते हैं। जो सोचते हैं कितना काम होता है उसमें तो उसमें नाट खोल लिया, उसके बाद हम धीरे से ठोक के बाहर कर लेते हैं। लकड़ी से ठोक के बाहर करने से बढ़िया होता है। देखिए बाहर हो गया है। तो हमें और एक चीज़ देखना है, उसमें जो स्प्रिंग है ना उसको बाहर बढ़िया से बाहर कर लेना है, नहीं तो लक हो जाएगा तो उसका स्प्रिंग ख़राब हो सकता है। तो हमें उसको देख के भी बाहर कर लेना है। तो फील्ड कॉइल तो ख़राब है, फिर भी हमें ख़राब नहीं करना है। तो उसको जिसका सामान है वो तो बोल सकता है मेरे जो सामान आपने ख़राब कर दिया, तो किसी के पास लेके जाएगा तब भी वो बोल सकता है। तो आपको कुछ भी सामान ख़राब नहीं करना है, बढ़िया से बाहर कर लेना है। तो स्प्रिंग को आपको बाहर कर लेना है होल्डर से, उसके बाद आप ऐसे करके बाहर कर सकते हो। आपको आगे से बाहर करना है, आगे से बाहर हो जाएगा, पीछे से फाइबर जो है ना थोड़ा बाहर हो गया, बढ़िया से बाहर नहीं होगा। तो हम रबर कैप बाहर कर लिया, उसके बाद लकड़ी से ठोक के हम बाहर कर लेते हैं, बढ़िया से बाहर हो गया है। देखिए इसका armature field, armature armature commutator जो है ना, कॉम्यूटर सही है, उसमें आर्मेचर में कुछ नहीं हुआ। आर्मेचर का जहाँ पे बैरिंग बैठता है ना, बैरिंग का प्लेस ख़राब हो गया है। तो एक दोस्त ने देखा था आपको वेल्डिंग करने के बाद आपको उसमें पॉलिशिंग करने के बाद वो सही हो गया है। तो वो हर वक्त आपको सही नहीं होगा, वो जब भी लोहे में आपको देखो वो हर वक्त नहीं, आपको काटिंग बढ़िया से नहीं कर पाएगा। क्यों? उसमें आपको और एक चीज़ जब भी हीट करेंगे ना वो थोड़ा बैंड हो जाएगा, वाइब्रेशन करेगा तो आपका आर्मेचर चल भी जाएगा ना, उसमें बहुत ज़्यादा साउंड करेगा, वाइब्रेशन होगा, तो मशीन बहुत सामान ख़राब हो सकता है। तो हमें हमें हम मेरे पास आर्मेचर नहीं है, इसका जो आर्मेचर है ना थोड़ा अलग है। इसका आर्मेचर में जो टी है ना नाइन टी से है, और हिटाची कंपनी का जो मशीन है सेम देखने को आपको लगेंगे, ऐसे ही प्लास्टिक का पंखा लगते हैं, उसमें जो टी है ना एट टी है। और मार्केट में जो सी सेवन फील्ड आर्मेचर होता है ना, जो सी सेवन मॉडल में जो सात इंची काटिंग मशीन होता है, उसमें जो टी है ना वो इलेवन टी से है। तो इसमें थोड़ा पतले है, जो सैप ना थोड़ा पतला है और उसमें टी है नाइन है। तो हम देखिए इसमें आर्मेचर कितना ज़्यादा ख़राब हो गया, बैरिंग बैरिंग तो हाउसिंग के साथ फिक्स्ड हो गया है, तो आर्मेचर बहुत ही ज़्यादा प्ले है, ऐसे चला नहीं सकते। हम इसको चला सकते हैं, तो पहले फील्ड को हम ढूंढेंगे, फील्ड को उड़ा देंगे, फील्ड मिल जाएंगे तो हम इसको चला सकते हैं, हम उसको चलाने की कोशिश करेंगे। इसमें कुछ फेविक्विक डाल के हम कोशिश करेंगे बढ़िया से चल जाए तो अच्छा है, मेरे से जितना हो पाएगा हम कोशिश करेंगे। तो इसमें फील्ड ख़राब हो गया है, कभी कभार फील्ड सही रहता है, बहुत ज़्यादा हीट होने से फाइबर बाहर हो जाता है, उसको साफ साफ आपको कर लेना है। इसका सामान आ जाएगा तो हम आपको दूसरे वीडियो बना के दिखाएंगे। मैंने सामान को ऑर्डर दे देते हैं।